नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने चैनल Traders Diary में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं Paytm के ऊपर। रिटेल इन्वेस्टर को भारी नुकसान में है और मैक्वारी ने बारह सौ रुपए का टारगेट दिया था, जो कि आज की गिरावट में अचीव होता हुआ दिख रहा है। अब क्या 1200 टच करने के बाद Paytm का स्टॉक वापस 2150 रुपए जा सकता है, इसके ऊपर हम डिटेल में बात करने वाले। और आज एक अपडेट आया था Paytm की तरफ से, तो वो क्या मैनेजमेंट ने कहा था उसे भी देख लीजिए। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं। तो दोस्तों अपडेट सुबह सुबह आया था और यहाँ पर जो है Paytm ने बताया कि ग्रॉस मर्चेंडाइज वैल्यू यहाँ पर one thirty seven percent, one thirty one percent यहाँ पर जो है ईयर ऑन ईयर रही, यानी यहाँ पर जो है नवंबर या शायद अक्टूबर के महीने का यहाँ पर अपडेट था। और यहाँ पर जो है 131% की यहाँ पर जो है बढ़ोतरी हमको जीएमवी में देखने को मिली। अब इसके बाद मंथली ट्रांजैक्शन यूजर्स बढ़कर 6.3 करोड़ हो चुके हैं। 6.3 करोड़ 30 लाख, 6 करोड़ 30 लाख ब-, जो यूजर्स हैं वो यहाँ पर संख्या अब Paytm के यूजर्स की यहाँ पर पहुँच चुके हैं, जो कि मंथली पेमेंट यूज़ करते हैं Paytm को, पेमेंट करने के लिए, पेमेंट को करने के लिए Paytm को यूज़ करते हैं। इसके साथ साथ अक्टूबर में एक तेरह लाख लोन बांटे गए हैं, ये एक अच्छी खबर है। और लोन में 418% की बढ़ोतरी यहाँ पर देखने को मिली है, बढ़कर 627 करोड़ रुपए हो चुके हैं, यानी 627 करोड़ रुपए के लोन बांटे जा चुके हैं। तो ये एक तरफ से यहाँ पर जो है पॉजिटिव खबरें थी, लेकिन यहाँ पर कोई भी तवज्जो नहीं मिला है, क्योंकि यहाँ पर जो है काफ़ी चीज़ें जो हैं इस अपडेट के बाद भी ये सिर्फ स्टॉक को संभालने के लिए ये अपडेट आए हैं और कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ स्टॉक को संभालने के लिए। लेकिन यहाँ पर जो है स्टॉक संभलता हुआ नहीं दिखाया है। लेकिन अब बारह सौ रुपये, बारह सौ सत्तर रुपये के आसपास यहाँ पर पहुंच गया था। ऑलमोस्ट मैक्वारी का जो टारगेट है वो अचीव हो चुका है बारह सौ रुपये का। अब एकदम बारह सौ ये सही नहीं लगता है, ठीक है ना, तो ये ऑलमोस्ट अचीव हो चुका है। उसके बाद एक रिकवरी हमको देखने को मिली है। क्या अब यहाँ पर जो है इक्कीस सौ पचास रुपए जाने वाला है? तो दोस्तों देखिए वन नाइनटी एट रुपए से यहाँ पर जो है डाउन है और यहाँ पर एक अच्छा खासा साढ़े, साढ़े बारह परसेंट डाउन है। निचले स्तरों से हमको एक रिकवरी देखने को मिली है। और अगर हम देखें तो यहाँ पर डिलीवरी कितनी है, देखिए दो करोड़ इक्यावन लाख शेयर्स ट्रेड हो चुके हैं और उसके मुताबिक अब इस वक्त यहाँ पर जो है बासठ लाख शेयर्स Paytm के डिलीवरी हो चुकी है, यानी लोग लेकर जा रहे हैं, रिटेल है या जैसे भी इन्वेस्टर है वो लेके जा रहे हैं। छब्बीस पॉइंट पैंसठ परसेंट के कुल मिला के यहाँ पर डिलीवरी हुई है, जितने की आज शेयर ट्रेड हुए हैं। तो 26% शेयर जो है वो डिलीवरेबल क्वांटिटी में जा चुके हैं, यानी अब लोग यहाँ पर खरीदना स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि मैक्वारी का टारगेट के आसपास यहाँ पर जो है खरीदना स्टार्ट कर रहे हैं। उनको लगता है कि ये एक फेयर वैल्यू है Paytm की। तो आप समझना ये है दोस्तों कि मार्केट की कंडीशन जो है वो बिल्कुल भी ठीक नहीं चल रही है और यहाँ पर जो है यूरोप से खबरें खराब आ रही हैं, जिसकी वजह से 400 पॉइंट की गिरावट भी देखने को मिली। उसमें Paytm भी शामिल है, Paytm के गिरने से भी थोड़ा बहुत असर पड़ा है। जोमैटो, यहाँ पर बात करें पीवी फिनटेक यानी पॉलिसी बाजार, ऐसे जितने भी शेयर हैं जो फिनटेक के हैं या अदर जो जो कंपनी अभी अभी लिस्टेड हुई है, नायका को छोड़कर, नायका को छोड़कर बाकी कंपनियों में दस दस परसेंट गिर गई थी। जोमेटो तो दस परसेंट गिर गई थी, रिकवर हो गई, ढाई परसेंट पर आ चुकी है। इतनी ज़्यादा गिरावट तो यहाँ पर जो है हमको गिरावट तो देखने को मिली। यहाँ पर जो है रिटेल इन्वेस्टर ये तो समझ गए कि भैया वैल्यूएशन हाई है, हर चीज़ यहाँ पर जो लिस्ट हो रही है वो हाई वैल्यूएशन पर लिस्ट करवाई जा रही है, क्योंकि बुल मार्केट का यहाँ पर जो मार्केट है, बुल रन चल रहा है मार्केट के अंदर, बुल रन का फ़ायदा जो है कंपनियां उठाती हुई दिख रही हैं। लेकिन अगर अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है फंडामेंटल की, तो भैया आज तो मार्केट मार्केट कैप काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुका है। यहाँ पर मार्केट कैप अभी अपडेट नहीं है, लेकिन एक लाख करोड़ से शायद मेरे ख्याल से नीचे आ चुकी है कंपनी, और ये काफ़ी बड़ी गिरावट है। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए बुक वैल्यू आपका 376 स्टॉक स्टॉक काम कर रहा है आपका 1360 के आसपास, और 1360 की अगर बात करें तो हज़ार रुपये लमसम लमसम 970 के आसपास रुपए जो है डिफरेंस हमें बुक वैल्यू में दिख रहा है, जो कि एक नॉर्मल है। लेकिन यहाँ पर आप कह नहीं सकते कि यहाँ पर जो है ये गिरावट रुक गई है, गिरावट और बढ़ सकती है अगर मार्केट में गिरावट आई तो। यहाँ पर अभी आप कुछ नहीं कह सकते। यूरोप से जो लॉकडाउन की खबरें आ रही हैं वो बहुत ही ख़राब खबर है। एफ I eyes लगातार बेच रहे हैं। हालांकि ये माना है कि Paytm है, Paytm है, तो वो एक अलग चीज़ है। देखिए यहाँ पर जो है हर चीज़ यहाँ पर जो है अलग पहलू रखती है, और हैवी वैल्यूएशन के देखिए लॉस मेकिंग कंपनी है, तो यहाँ पर एटलीस्ट अगर रियल बात करें, एक ईमानदारी की बात करें, तो इन कंपनियों को 20 से तीस हज़ार करोड़ के मार्केट कैप पर ही लिस्ट कराना चाहिए था। ये तो सत्तर अस्सी हज़ार करोड़ रुपए का मार्केट कैप बढ़ा चढ़ा कर आया है, जिसका खामियाजा जो है वो रिटेल इन्वेस्टर को भुगतना पड़ रहा है। वो तो जो कंपनी के फाउंडर है उनका तो नुकसान हो ही रहा है, लेकिन रिटेल उसमें पिसा जा रहा है। कंपनी के जो मालिक हैं उनका तो मार्केट कैप गिर ही रहा है, लेकिन रिटेल की जो जो प्राइस है, जो वैल्यू है, वो डाउन हो रही है। अब कब इक्कीस सौ पचास रुपये रिकवर करके जाएगा ये कहना बहुत पॉसिबल अभी है ही नहीं। कुल मिला के बात तो ये है, सौ लोग आएंगे अपनी अपनी तरह की बात करेंगे कि भैया ऐसा बिजनेस है, आप वैल्यूएशन लगा ही नहीं सकते, लेकिन लॉस मेकिंग कंपनी का क्या वैल्यूएशन आप लगाते हैं ये आप समझा सकें तो आप बताइए। तो वही चीज़ है कि समझिए, नए इन्वेस्टर जो है इन्वेस्ट ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। Paytm के अंदर जो पुराने जो फंसे हुए हैं आईपीओ वाले, उनका बस सवाल ये है कि क्या रिकवर होता है, तो थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, एक स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलिए। ज़्यादा से ज़्यादा भाई पर लॉट अगर किसी को मिला भी है तो ज़्यादा से ज़्यादा कोई ज़्यादा बहुत बड़ा नुकसान नहीं है, लेकिन एक स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलेंगे तो आप कम से कम अपनी बाकी की वैल्यू बचा सकते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि फाइनेंशियल का, तो देखिए ये एक समझने वाली बात है, अट्ठाईस सौ करोड़ की नेट सेल है, सिर्फ अट्ठाईस सौ करोड़ की नेट सेल और एक लाख करोड़ का मार्केट कैप आप किस चीज़ के हिसाब से आप लगा रहे हैं।
इवन ऐसी कंपनियां जो मार्केट के अंदर लिस्ट है, जिसकी मार्केट, जिसकी सेल्स जो है अट्ठाईस सौ करोड़ है, इनका मार्केट का ज़्यादा से ज़्यादा दस हज़ार करोड़, ग्यारह हज़ार करोड़ होता है। लेकिन अगर Paytm की बात करें, अब आप सोचेंगे इतना बड़ा यूज़र बेस है तो वो भी इंडिया के अंदर अपना बिजनेस करते हैं, जगह जगह पहुंचा रहे, तो उनका भी यूज़र बेस बहुत अच्छा है, इसीलिए वो कंपनियां चल रही हैं, ना कि अकेले Paytm ही चल रही है। Paytm कोई बहुत बड़ा अलग यूनिक काम नहीं कर रही कि मतलब और बहुत भैया बहुत बेहतरीन, बहुत बेहतरीन, अरे भाई ये, लेकिन एक वैल्यू भी देखी जाती है ना कि नेट सेल के हिसाब से चलना ज़रूरी है। उतार चढ़ाव तो भैया देखने को मिलेंगे ही, जैसा अजय अजय बग्गा जी का मैंने आपको बताया था, अजय बग्गा जी ने ये कहा कि दस कंपनियां लिस्ट होंगी ऐसी ई कॉमर्स कंपनियां, और उसमें से आठ कंपनियां फेल हो जाएंगी। अब कौन सी होगी ये नहीं पता, लेकिन दो कंपनियां ऐसी होगी जो आपको मल्टीफोल्ड रिटर्न देंगी, जिसका आप संभावना आप सोच भी नहीं सकते। तो वो दो कंपनियां वो भी कौन सी होगी ये भी कहना पॉसिबल है नहीं। लेकिन Paytm, Paytm का भाई, Paytm का कुछ नहीं किया जा सकता। मतलब ये कहना तो भाई एकदम गलत होगा कि Paytm फेल हो जाएगी या Paytm पास हो जाएगी, ये अभी कहना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। ये फ्यूचर बताएगा, क्योंकि कंपटीशन टफ है। अमेजॉन और बाकी फ़ोन पे जैसा कहते हैं कि अभी ट्रांजैक्शन बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, Paytm को सबसे ज़्यादा यूज़ किया जा रहा है। आज आए थे एक एनालिस्ट, वो कह रहे थे सबसे ज़्यादा Paytm का जो ऐप है वो सबसे ज़्यादा फ़ोन से मिलता है। तो भैया ऐसा नहीं है, फ़ोन पे नाम की एक चीज़ है और वो सबसे ज़्यादा पेमेंट उससे होते हैं। तो फ़ोन पे कड़ी टक्कर दे रहा है Paytm को, कड़ी टक्कर क्या बहुत आगे निकल चुका है अगर हम एक समझ से सोचें तो। तो यहाँ पर ये रहेगा कि बाकी अदर कंपनीज पर ध्यान दीजिए, ज़्यादा बेहतर है। लेकिन यहाँ पर Paytm नए जो नए इन्वेस्टर हैं उनके लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है। जो पुराने लोग हैं वेट करिए, वेट करने के अलावा कुछ है नहीं, एक स्टॉप लॉस मेंटेन करिए अपने हिसाब से और बस बने रहिए। आपका अगर वैल्यू यहाँ से रिकवर होता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप जो है आपकी बाकी की वैल्यू जो है वो बच जाएगी। तो ये एक सबसे सिंपल रास्ता है जो कि एक दिखता है बस। तो यहाँ पर जो है एक तरह से डिसअपॉइंट तो बहुत बड़ा किया है, बहुत बड़ा डिसअपॉइंटमेंट हाथ में लगा है। अब ये पहले ही समझ जाने चाहिए था जब आईपीओ पूरी तरह से आए ही नहीं था और एचएनआईज और क्यूआईबीज तो भरे ही नहीं थे, तो ये तो बहुत पहले ही समझ जाना चाहिए था कि यार ये आईपीओ ठीक नहीं लग रहा है, Paytm का सिर्फ नाम है, काम कुछ भी नहीं है। तो वही चीज़ अगर समझ जाते तो ज़्यादा बेहतर था। यहाँ पर अगर हम देखें इतने ट्रांजैक्शन के बाद भी तब भी नेट सेल गिरी है। 2021 मार्च की रिपोर्ट के हिसाब से यहाँ पर जो है नेट सेल गिर के ही आई थी, जबकि इतना ज़्यादा यूज़ किया गया, दिवाली हो या कोई भी त्यौहार हो, बहुत ज़्यादा, मतलब एक लाख करोड़ के ऊपर का ट्रांजैक्शन निकल चुका था पेमेंट में। तो ये एक समझने वाली चीज़ है। और मैं आपको एक आंकड़ा बताता हूँ, जब एक लाख करोड़ का ट्रांजैक्शन होगा तब जाकर जो है 600 से 700 करोड़ रुपए का प्रॉफिट होगा यूपीआई से।
600 से 700 करोड़ का जो प्रॉफिट है वो कंपनी का होता है। अब कंपनी का जो 600 से 700 करोड़ रुपए का प्रॉफिट है उसमें से 50 परसेंट जो है वो बैंक्स के पास चला जाता है। यानी 700 करोड़ का अगर प्रॉफिट हुआ है तो लमसम लमसम साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए बैंकों के पास चले जाएंगे, इनके यहाँ सिर्फ साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए लगेगा। तो बस वही चीज़ है कि वैल्यूएशन बहुत हैवी है। जो लॉस मेकिंग कंपनी की ज़्यादा से ज़्यादा भाई बहुत ज़्यादा अगर आपकी लॉस मेकिंग कंपनी की तो वैल्यूएशन हम मार्केट में देखते ही नहीं है। वो शेयर टूट जाता है जो लॉस करता है, बहुत ज़्यादा लॉस करता है, लगातार लॉस करता है, जिसकी स्थिति खराब होती है, वो शेयर गिरने लगता है भयंकर तरीके से। आपने अगर आप मार्केट के अंदर रहे तो आप ये सब चीज़ जानते हैं, लगातार वो शेयर डाउन चला जाता है। लेकिन आप एक बिजनेस मॉडल है, एक बढ़िया है, हर लोग हर कोई जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा Paytm को यूज़ कर रहे हैं, जगह जगह यूज़ हो रहा है आपका। तो भैया इस बिजनेस मॉडल के हिसाब से आपकी जो वैल्यू है वो 30 से चालीस हज़ार करोड़ आराम से बनती है, जो कि आपका इतना बड़ा भाई सेटअप है, इतना बड़ा यूज़र बेस है, उसके हिसाब से बस और कुछ भी नहीं है। लेकिन वही चीज़ है कि यहाँ पर जो है उससे ज़्यादा वैल्यूएशन है और वो वैल्यूएशन अब रिटेल इन्वेस्टर को खलने लगी है। हालांकि कुछ लोग बचाने की कोशिश कर रहे हैं तो कुछ लोग रियलिटी की बात कर रहे हैं, तो आप समझना क्या है वही देखना है। लेकिन नए इन्वेस्टर जो है वो इन्वेस्ट ना ही करें तो ज़्यादा बेहतर। पुराने जो है वो बस स्टॉप लॉस मेंटेन करें और बने रह सकते हैं Paytm के स्टॉक के अंदर। रिकवरी के चांसेस तो बढ़ते ही हैं, रिकवरी इतने ज़्यादा गिर गया है, इतना ज़्यादा नहीं गिरा रहेगा, लेकिन यहाँ पर जो है आप सेफ रहेंगे अगर आप कोई स्टॉप लॉस मेंटेन करके चलते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको पूरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको कोई भी दिक्कत है, कुछ पूछना है, कुछ बताना है, कुछ कहना है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए, चैनल करिए सब्सक्राइब, प्लस बेल आइकन को जरूर दबाइएगा ताकि आपके पास नए नए नोटिफिकेशन आते रहे। तो आप दीजिए मुझे इजाजत, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों।